दोस्तों स्वागत है एक और हमारी नई वीडियो में मेरा नाम है शिवरतन और आप देख रहें शिवरतन एक्सपेरिमेंट दोस्तों आज हम बनाने बाले हैं कैनन धन को जिसमें जो सामाल लगेगा वह भी हम आपको बता दो सबसे पहले हमें एक पीवी सी पाइप की जरूर पड़े दी है तो गाइस यह जो रेडूसर है यह 110 mm वाई 63 mm का है सबसे पहले इसे हम यहां पर पिट कर लेते हैं इस प्रकार से इसके बाद हमें एक जो 63 का पीवी सी पाइप है उसकी जगर पर तो दोस्तों मेरे पास है यह पीवी सी पाइप तो यह इसमें फिट कर इसके बाद मुझे चाहिए एक एंड के इसमें लगाने के लिए तो गाइस मेरे पास है यह एंड के इसके बाद हमें जरूरत पड़ेगी डो रेडूसर और हैं जो हमारे पास जो रेडूसर हैं इनका एक दम जो अभी जो बनाएंगी उसके लिए भी जरूरत पड़ने वा अब हमें क्या करना है इस यह जो है इसे हम टाइस कर लेंगे इस पकार से तो सबसे पहले अभी हम थेवी किक की मदब से इसमें हम थेवी किक को डालेंगे एक इसके लिए नहीं दो ji निग एक यहाँ से इस तकार चार को मैं डाल दो शॉकर से इसमें क्या होगा जो आमरा फैवीयक हृ मैं झीज से तो चौस्छी है इस के बाद मैंने तुरा टीकार से कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो दोस्तों इसके अंदर मैंने लगा दिया है चारो तरफ फेवी किक जिससे की जो इसका गैस वगरा है वो लीकेज नाओ और इदर भी चारो तरफ मैंने फेवी किक को लगा दिया है इसके बाद दोस्तों जो यह हमारा एकदम बढ़िया से गन बन चुका है इसके बाद हमें जो कैनन यह गन है इसका कैनन गन पूरा लुक देने के लिए हमें यहां पर एक इसकोप लगाना पड़ेगा इसकोप के ल लिए इसे लगाएंगे तो इसके लिए हमें चाहिए यह आदा इंची टीवी सिपाइब की तो दोस्तों यह जो पाइब है अब क्या करेंगे इसे हम अपने हिसाब से सबसे पहले इसे बिल्कुल पी के लिए इसे इतना नॉर्मल काट दे रहा है करीब दो इंची डेर पार्षी क्या करें तो बाईस यह जो हमारे जॉइंट रहें यह वगएदा जो है यह अब हम इसे कैनन का लुक देने के लिए अब इसमें लगाएंगेों तो इसमें लगाने के लिए सबसे पहले मुझे ऐा यह पाईप को ज़रूरत पड़ेंगे तो सबसे पहले तो इसे हम उस हिसाब से गिसने के लिए यहां पर इस परकार से और इसे ऐसे गिसना पड़ीगा तो गास इसे मैंने एक को गिस दिया है इसी परकार से मैं इन सारे तकड़ों को गिस दूहुंगा तो गाइस अब यहां पर हम इसे जोइंट करेंगे जोइंट के लिए सबसे पहले इसको यहां पर जोइंट कर देंगे यहां पर जोइंट करने के वार इसमें तेवी किक लगा देंगे इसके बात पर तक इदर का काम कर लेते हैं इसे इस परकार से यहां पर लगा देंगे और इसे पी को ऐसे इस परकार से तो जाइस यह हमारा इसको बन चुका है एक दम बढ़िया से इसके बाद पुड़ा यह सूप जाए इसके बाद इसे यहां से स्वूप जाइस बन चुका है हमारा इहां पर और इसके बाद देख सकते आप एकदम बढ़िया से हमारी गंड बन चुकी है इसके बाद यहां पर इसके अब लगाएंगे लाइटर को यह पर लगाने के लिए सबसे पहले हम इसमें अई कहल करㅠㅠ या अपके पास द्रिल मसीन चेहरो है , या तु आप 76 है, चैची रखतो है , में मैं इसे चैची से झीज़ करणा है तो आप देख सकते हैं यहां पर और आप इसे में पिट करूंगा तो गाइस इसके बाद यहां पर हमारी गन बन चुकी है एकदम फैवी किक लगा दिया है बढ़िया से एकदम यह चिपक गई अब देखो गाइस अब आज भी आने लगी है कोई नहीं अब इसकी है टेस्टिंग की वारिश क्या यह धमा का कर पाएगी तो गाइस अभी तो नहीं अभी यहां पर यहां पर रखने के लिए और भी यह यहां पर इस परकार से इसे सेट करनी पड़ेगी तो गाइस इधर भी सेट कर दे रहे हैं तो इसे सेट करने के लिए यहां पर इस परकार से उगार समारा एक यहां पर पर शर्द का आता है तो यहां पर मैंने इसे अब कैनन गन का पूरा फोल गन का लुप दे दिया है देखो गायस में अब इसे यहां पर रखता हूँ देखो यह देखो पूरी हमारी करिए वह तो गाइस यह कम से कम डेल मेटर की गन हमारी हो चुकि है एकदम बनके तयार तो जाए अब हमारी है इसे चलाने की वारी तो गा sex बन चुकी है वारी ये गण एकदम पढ़िया है तो गाइस इस इसका लोक आपने देख लिए ऊऑगाएस यह जो हमारी cannon gun है ये बन्कैंशक कि हमें कुछ। इधर और इस स साइड में वर करना है जो कि इस के अंदर यह हमें की की लगानी है जिस सब्से बए этом कर देदे पर देंथिए को चलिए सब्सक्राइब इसे हम यहां पर वोल कर देते हैं यह से बाद बाद डालेंगे हम केल्सिन कार्वोनेट जिससे बाद बाद डालेंगे हम केल्सिन कार्वोनेट से कि इसके अंदर बनेगी गयस यह जो बौतल है इसके अंदर डॉंगा जो यह पर रुख जाए मिश्चे के बाद बा 했어 कि बहुत ही कमाल घ्र अब चलते हैं इसमें डालते हैं केल्सिम अब आय Сबसे乾जिब कंड तो अब इसके अंदर इसमें कैल्सिन कार्वोनेट को लक्र व बोतल यह जो गन हमारी कैनन गन है यह एकदम फट सकती है तो इसके लिए हमें सिर्फ थोड़ा जो मदमक्की होती है उसके बराबर का तुकड़ा इसमें डालना है और फिर देखेंगे क्या धमाका हो जाएगा तो इसे गाइस में फोड़ूंगा इस केंची की मदद से पत्तर है गाईस को अब इसे में इसमें ढल दूंगा है कि और हमारी high herkes यह जो तुकड़ा और अब इसके अंदर मैं ढाल दूंगा इसके बाद देखेंगे किया धमाका हो जाएगा तो मैस्त अब डालेंगे इसके अंदर हिरे व's यहां पर आपने देख ली आए यह इसमें कितना पावर था तो गाइस, यहां से यह जो पाइप था, यहां से यह फ़ड़ चुका है, तो गाइस, यह था इसका ध्माका, तो गाइस, मैं एक बात कहना चाहूँगा, इसकी जगह है, यह तो मैंने आपको बना के दिखा दी, अगर गाइस, इसके अंदर, अगर वो जो लोह का पाइप यह मैंने आपको जानकारी के लिए बता दिया है और गाइस या इसमें ध्माका था इसके बाद में दूसरा और भी डालूँगा अब लोग कुछ भी ट्राइ बिल्कुल भी मत करें तो गाइस पहला राउंड था यह था दूसरा राउंड जब कि दोस्तों यह जो केल्सियम का अगर इसके अंदर जादा डाल दोगे तो इस परकार से धमाका हो जाएगा तो किर्पया आप ऐसा कुछ भी ट्राइ न करें और मिलेंगे नेश्ट वीडियो में नई एक्सपेरिमेंट के तब तक के लिए जैन जै भारत